नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो 2013 में एक रिवोल्यूशनरी लैंड एक्विजिशन एक्ट आया, जिसका छोटा नाम था लैंड एक्विजिशन एक्ट 2013, लेकिन पूरा बड़ा नाम है right to fair compensation and transparency in land acquisition rehabilitation and resettlement act 2013। इससे पहले हमारे देश में लैंड को एक्वायर किया जाता था लैंड एक्विजिशन एक्ट अठारह सौ चौरानवे के अंतर्गत। ये एक्ट देखो सरकार के हित में ज़्यादा था, जनता के हित में नहीं था। अक्सर 2013 से पहले किसानों का ये आरोप रहता था कि सरकार ने जबरन हमारी ज़मीन को एक्वायर कर लिया, हमारी कंसेंट भी नहीं थी और हमको मुआवजा यानी कंपनसेशन भी बिल्कुल नाम मात्र की दी गई। तो इसी वजह से बाद में 2013 में जो ये लैंड एक्विजिशन एक्ट आया, इसे रेवोल्यूशनरी कहा गया। इस 2013 के एक्ट में प्रोविजन ये भी है कि अगर देखो 2013 से पहले सरकार के द्वारा लैंड एक्वायर किया गया है इस पुराने एक्ट के अंतर्गत, अठारह सौ चौरानवे के एक्ट के अंतर्गत, लेकिन पांच साल हो गए ना तो जिनको जिनका लैंड एक्वायर किया गया है उनको मुआवजा मिला है। समझ गए, ध्यान से सुनिएगा। एक्ट में प्रोविजन ये है 2013 के कि अगर देखो पुराने एक्ट के अंतर्गत 2013 से पहले अगर लैंड एक्वायर किया गया है किसी से, ना तो उनको पांच साल हो गए अभी तक मुआवजा मिला है और ना ही सरकार ने उनके लैंड की फिजिकल पोसेशन ली है, लैंड भी अभी भी सिटीजन्स के कंट्रोल में ही है, तो फिर सरकार फ्रेश एक्ट के तहत प्रोसीडिंग्स स्टार्ट कर सकती है। मतलब फ्रेश एक्ट यानी 2013 का जो एक्ट है इसके तहत प्रोसीडिंग स्टार्ट कर सकती है और इस एक्ट के तहत जो मुआवजा मिलना चाहिए वो मुआवजा दिया जा सकता है या फिर फ्रेश प्रोसीडिंग्स स्टार्ट की जा सकती हैं सरकार के द्वारा। अब देखो ये प्रोविजन काफी ज्यादा अच्छा है, लेकिन एक केस में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इस प्रोविजन को अच्छे से इंटरप्रेट नहीं किया गया है। केस का नाम क्या है? इंदौर डेवलपमेंट अथॉरिटी। इस केस से संबंधित अभी फिलहाल सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया। जजमेंट हालांकि पहले ही आ गया था, अब सुप्रीम कोर्ट की पांच जजेस की बेंच ने पुराने जजमेंट पर अपनी मोहर लगा दी है, स्टैंप लगा दी है। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में कहा कि देखो लैंड एक्विजिशन एक्ट 2013 का जो सेक्शन 24(2 है जिसमें ये बातें बोली गई हैं, इसमें दोनों कंडीशंस का फुलफिल होना जरूरी है। दो कंडीशंस मैंने आपको बताया ना कि पांच साल हो गए ना तो मुआवजा मिला है सिटीजन्स को, उनका लैंड एक्वायर किया गया था, और ना ही सरकार ने अभी लैंड का फिजिकल पोसेशन अपने कंट्रोल में लिया है। तो फिर पुराना जो एक्विजिशन हुआ था वो रद्द हो जाएगा और फ्रेश सिरे से सरकार को प्रोसीडिंग्स स्टार्ट करनी होगी। अब दिक्कत यहां पर यह है, क्या दोनों कंडीशंस का फुलफिल होना जरूरी है या फिर दोनों में से एक कंडीशन फुलफिल हो जाए तो भी फ्रेश प्रोसीडिंग्स स्टार्ट हो सकती हैं नए एक्ट के अंतर्गत। इस पे विवाद हो गया। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी हाल ही की जजमेंट में यह कहा है, इन दोनों कंडीशंस के बीच में एंड है, मतलब दोनों कंडीशंस का फुलफिल होना जरूरी है, तब जाके ये प्रोविजन लागू होगा, तब जाके नए एक्ट के थ्रू प्रोसीडिंग्स स्टार्ट होगी। जबकि राइटर ये कहते हैं, देखो जब भी इस प्रकार की कोई दिक्कत आती है तो पूरा एसेंस देखा जाता है एक्ट का। पूरा एसेंस इस एक्ट का ये था, ये एक्ट किसानों के हित में था। इस एक्ट का मकसद ही ये था किसान या फिर दूसरे सिटीजन्स जिनकी जमीन को एक्वायर किया जाता है उनको राहत प्रोवाइड करना, उनका रिहेबिलिटेशन इंश्योर करना, उनका रीसेटलमेंट इंश्योर करना। तो ओवरऑल एक्ट की आप एसेंस देखोगे तो ये एक्ट किसानों के हित में था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अभी इस एक्ट को जिस प्रकार से इंटरप्रेट किया है ये किसानों के हित में नहीं है, ये सरकार के हित में है। तो एक बहुत ही अच्छे एक्ट के बहुत ही अच्छे प्रोविजन को किल करने का काम किया है सुप्रीम कोर्ट ने। लास्ट में आर्टिकल में यह कहा जाता है, देखो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी एक जजमेंट में कहा था census commissioner and others versus R Krishnamurthy judgment में कि सुप्रीम कोर्ट का काम कानून बनाना नहीं है, सुप्रीम कोर्ट का काम है कानून को इंटरप्रेट करना, और अगर सुप्रीम कोर्ट को लगता है कि कानून अनकॉन्स्टिट्यूशनल है तो इसे स्ट्राइक डाउन करना। लेकिन ना तो सुप्रीम कोर्ट के पास एक्सपर्टीज है और ना ही ये सुप्रीम कोर्ट के डोमेन में है कानून बनाना। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अपने हाल ही जजमेंट में जो किया है ये तो देखो कानून बनाने के बराबर है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ऐसा नहीं किया जाना चाहिए था। देखो इस जजमेंट को आप कोट कर सकते हो, ये पॉइंट तो काफ़ी बार आपको लिखना पड़ता है सेपरेशन ऑफ पावर्स में या फिर दूसरी जगह पर कि सुप्रीम कोर्ट का काम क्या है, तो उस समय इस जजमेंट को कोट आप कर सकते हो, census commissioner and others versus R Krishnamurthy. इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.